आज हम लोग डिस्कस करेंगे inhuman society and human society. आज प्रेजेंट की कंडीशन में अगर हम सोसाइटी का अध्ययन करें तो हम देखते हैं कि हर व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएँ इकट्ठा करने का प्रयास कर रहा है और सुविधा के लिए धन चाहिए तो उसका अजम्पशन है कि मनी इज एवरीथिंग. इसीलिए हम किसी का सम्मान भी धन के आधार पर ही करते हैं। एक ऐसा भाव है और बहुत सारा इकट्ठा करने का भाव हमारे अंदर भी है और सही समझ ना होने के कारण हम ऐसा भी इकट्ठा करते चले जाते हैं जिसकी हमको ज़रूरत है कि नहीं ज़रूरत है, ये नहीं मालूम। तो ये भाव, दोनों भाव होने के कारण से कहीं ना कहीं ये भाव क्यों है? क्योंकि हम <clears throat> सेंसेशंस को महत्व दे रहे हैं। हम अगर खाना खाने जा रहे हैं, हम जाड़े के अंदर भी आइसक्रीम खा रहे हैं। अगर किसी शादी ब्याह में जाते हैं तो आइसक्रीम खाते हैं, तो आइसक्रीम हमारे शरीर के लिए ठीक है कि नहीं है? जाड़े के अंदर कम से कम तो ये हम नहीं देख पा रहे हैं। हम कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, ठंडक प्राप्त करने के लिए कोल्ड ड्रिंक की तासीर जो है वो गर्म होती है और हमें जानकारी नहीं, ऐसा हम कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं सेंसेशन के लिए कर रहे हैं और कहीं ना कहीं हम प्रॉफिट के लिए काम कर रहे हैं। प्रॉफिट का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट उठाना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट में लोगों के साथ झूठ बोलना, कहीं हमें लालच बढ़ जाना, इस तरह का भाव भी रहता है, धोखाधड़ी भी करते हैं। इसी तरीके से यह सब भाव हमारे एक इंडिविजुअल के अंदर भर रहे हैं और यह सब Inhuman Society का, अमानवीय समाज का इंडिकेशन है। ऐसे समाज के अंदर हम देखें तो समाज का निर्माण हुआ भय खत्म करने के लिए, तभी हम कहते हैं भय मुक्त समाज की एक संकल्पना होती है, राम राज्य की संकल्पना होती है। लेकिन नॉर्मल हो क्या रहा है? समाज के अंदर डर का भाव, समाज में लोगों के अंदर डर का भाव है। आज हम अपने बच्चों को घर के बाहर नहीं भेजते, खेलने नहीं भेजते, इतना डर का भाव हमारे अंदर भर गया है। और वो डर का भाव क्यों भर गया है कि जब एवरी इंडिविजुअल के अंदर सही समझ नहीं है तो वो शोषण, एक्सप्लॉयटेशन के कारण से आपस में झगड़ा कर रहे हैं, टेररिज्म का हो रहा है, आतंकवाद फैल रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा हम इकट्ठा कर लें, दूसरा ना प्राप्त कर पाए, इसलिए आपस में युद्ध का भाव भी है।
यही एक्स, यही एक्सपेंड होता है और यही भाव जो है प्रकृति का शोषण करने के लिए भी उत्तरदायी है। हमको मालूम नहीं है कि हम कितनी लकड़ी इस्तेमाल करें। आज आप देखिए, एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन में कम से कम तीन दरख्त बड़े पेड़ से कहते हैं इस्तेमाल करते हैं, और अगर वो तीन पेड़ से ज़्यादा नहीं लगाएगा, उसका पोषण नहीं करेगा, तो निश्चित रूप से वो प्रकृति का शोषण कर रहा है। चाहे हमें ज़रूरत है कि नहीं ज़रूरत है, हमें कितने कपड़े चाहिए, हमें कितना फर्नीचर चाहिए, कितना मकान चाहिए, इन सब का भाव न होने के कारण से हम प्रकृति का शोषण कर रहे हैं। और ये भी Inhuman Society, अमानवीय समाज का उदाहरण है। और जब प्रकृति का शोषण करते हैं तो हमें बदले में क्या मिलता है? भूकंप। हमको बदले में क्या मिलता है? पोल्यूशन। हमको बदले में क्या मिलता है? अभी आपने देखा थोड़े दिनों तक लॉकडाउन रहा तो शोषण का भाव हमारे अंदर होते हुए भी हम शोषण नहीं कर पाए। जब हम शोषण नहीं कर पाए तो प्रकृति स्वस्थ हो। आवश्यकता किसकी है? Human Society की। तो Human Society कैसे प्राप्त होगी? जब शिक्षा संस्कार के माध्यम से हम जी, जीव अवस्था से जब ट्रांसफॉर्मेशन होगा हमारा मानव अवस्था में। अभी हम जीव अवस्था में जी रहे हैं, हम इस समय एनिमल कॉन्शियसनेस में, जीव चेतना में जी रहे हैं। और हमें अगर हमारे अंदर मानव चेतना होगी तो ये भाव किस तरह के हो जाने वाले हैं? ये सारे भाव बदल जाने। हमारे एवरी इंडिविजुअल के अंदर क्या हो जाने वाला है? राइट अंडरस्टैंडिंग, राइट फीलिंग। हर इंडिविजुअल के अंदर राइट अंडरस्टैंडिंग और राइट फीलिंग का भाव आ जाने वाला है। और समाज के, समाज कैसा हो जाने वाला है? भयमुक्त हो जाने वाला है। परिवार कैसे हो जाने वाले हैं? हर परिवार में एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ संबंधों में सुखमय जीवन जीने वाला है। उभय सुख और उभय समृद्धि का भाव होने वाला है। प्रकृति का एक्सप्लॉयटेशन कम हो जाने वाला है, तो नेचर भी समृद्ध होने वाली है। तो हम ये तय कर लें कि हमको Inhuman Society में जीना है कि हमको Human Society में जीना है। ये तय करने का कौन? ये मनुष्य तय करने वाला है। तो आज मैंने आपको डिस्कस किया Human Society और अनह्यूमन सोसाइटी, मानवीय समाज, अमानवीय समाज के बारे में। और ये मान, अमानवीय समाज से मानवीय समाज में हम शिक्षा संस्कार के माध्यम से ही जा सकते हैं।